हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। और कैसे हैं आप सब, मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और आपके यहाँ पे कैसी बारिश हो रही है? हमारे यहाँ पे तो आज तीसरा दिन है और तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है, तो बाहर का काम तो कुछ भी नहीं हो रहा है। जैसे कि हरी घास वगैरह हम लाते हैं तो नहीं ला पा रही हूँ क्योंकि सर्दी है बाहर बहुत ज़्यादा। और हमारे यहाँ बाड़ी धार में पड़ गई है बर्फ़, जिसके कारण यहाँ पे हो गई है बहुत ही सर्दी। तो अभी मैंने रोटी बनाई सुबह और गौशाला में जा कर के गोबर वगैरह उठाया, उनको सूखी घास डाली क्योंकि हरी घास तो है ही नहीं। कल मैं ला ही नहीं पाई, कल इतनी ज़्यादा बारिश थी, परसों भी नहीं और आज भी नहीं ला पाई हूँ। तो अभी मैं आ चुकी हूँ खाना वगैरह बनाने के बाद में झाड़ू लगाना है। और वंशु उठ गया है, सो करके चला गया है अपनी नानी के पास। और चेतन यहाँ नहीं है आज, आज मैं अकेली हूँ। चेतन मुझे छोड़ के चला गया है, कहाँ गया है वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगी, तो बने रहिएगा वीडियो में। और अभी आई हूँ, ये देखिए बिस्तरों का हाल। झाड़ू लगाना है और बिस्तरे साफ़ करने हैं क्योंकि ये ना बहुत बुरी हालत से यहाँ पे इन्होंने ख़राब करके रखी है, क्योंकि ये सारा दिन टीवी भी यहीं बैठ के देखते हैं। और फिर अभी तो वंशु भी उठ गया है, तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं इनकी सेटिंग। जैसे ये थे वैसे ही रख लेती हूँ, क्योंकि ये यहाँ पे सारा दिन खेलते रहते हैं, टीवी देखते हैं। और वंशु का है ये, क्योंकि कभी-कभी ना वंशु कर देता है बिस्तरा गीला, तो इसके लिए मुझे अलग से इसका इंतज़ाम करना पड़ता है। क्योंकि अब ये छोटा है, रात को जब सोता है ना तो कई बार बोलता नहीं है, कई बार तो बोलता है पर कई बार नहीं बोलता। जैसे होता है सोया हुआ वैसे ही सुसु कर देता है बिस्तरे में। और फिर ये दिन को जब यहाँ पे होते हैं, मैं नहीं होती, तो ये टीवी देखते रहते हैं और टीवी देखते रहते हैं। मूंगफली हुई, चिप्स हुई, कुछ भी खाएंगे तो फिर बिस्तर के या तो फिर बेड के नीचे को करेंगे, जो कागज़ होगा लिफाफा और जो कूड़ा होगा वो फेंक देंगे इधर उधर ही। फिर मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि जब मैं आती हूँ ना तो मुझे ऐसे लगता है कि यहाँ पे कोई है ही नहीं जैसे। तो सबसे पहले मैं इसी को साफ़ कर लूँगी, क्योंकि अब ये जब रूम साफ़ हो जाएगा ना तो फिर मुझे पूरा दिन टेंशन नहीं रहेगी कि ऐसे होता है मैं बाहर रहूँ और कोई अंदर रूम में आ जाए तो फिर बिस्तरा फैला हुआ रहेगा तो अच्छा नहीं लगता, किसी को भी अच्छा नहीं लगता। और हाँ, मैंने कहा था ना चेतन आज नहीं है, तो चेतन कहाँ चला गया वो भी दिखाती हूँ और उसके पापा को भी आपसे मिलवाती हूँ, बट वो ऑन कैमरा बात नहीं करते हैं।
तो नहीं करते हैं बात ऑन कैमरा। मैंने आपको पहले भी बोला था और आज भी बोल रही हूँ कि वो ऑन कैमरा बात नहीं करते हैं। और क्यों नहीं करते हैं, क्या रीज़न है इसका, वो भी आपको बताती हूँ क्यों नहीं करते हैं। कहते हैं कि ये तुम्हारा काम है भैया, तुम ही करो, मैं क्यों आऊँ, ये तुम्हारा चैनल है, तुम अपने चैनल में जो मर्ज़ी करो, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, बट मैं बात नहीं करूँगा। तो मैं भी ज़्यादा फोर्स नहीं करती, क्योंकि जिसको कैमरे के सामने आना है वो खुद आए और जिसको नहीं आना है वो नहीं आए। मेरा किसी से ये नहीं है कि मैं ज़बरदस्ती करूँगी तो वो कैमरे के सामने आएंगे। और आपको पता ही है फ्रेंड्स, सौ बातें सुननी पड़ती है मुझे मेरे पति देव जी से भी, क्योंकि वो खुद वीडियो नहीं देखते हैं और जब लोग उनके पास इधर उधर से बातें करते हैं ना, उनके कान भरते हैं, तो मुझे बहुत गलत लगता है। मैं उनको भी कई बार कहती हूँ कि आपके पास फ़ोन है, आपके पास फ़ोन है तो आप खुद वीडियो देखिए ना, बट उनके पास इतना टाइम नहीं होता। उनके पास टाइम होता है तो बस जो किसी ने कुछ कहा तो वही सच हो गया। और यहाँ पे मैं कर रही थी साफ़, क्योंकि इस पे ना छोटे छोटे मूंगफली के छिलके थे। मुझे लग रहा था रात को जो मैं सोई थी ना, यहाँ पे कुछ चुभ रहा है नीचे से, बट सुबह देखा तो इन्होंने शैतानों ने कल पूरा दिन भर मूंगफली खा खा के खा खा के यहाँ पे ये हाल किया हुआ है। क्योंकि होता ही है, अगर दिन में धूप लगी हो तब तो बच्चे बाहर चले जाते हैं, और अगर धूप नहीं हो फिर कहाँ जाएंगे, फिर तो ये कंबल के बीच में, रजाई के बीच में घुसेंगे <laughs> और फिर घुस करके क्या क्या करेंगे। ये दोनों लड़ते रहते हैं, चेतन और वंशु दोनों लड़ते रहते हैं, इनको कोई काम नहीं सोचता, तो फिर ये काम इनका सबसे ज़्यादा मुझे बेकार लगता है। और, और बिस्तरा यहाँ पे हो गया, तो जैसे ये पहले था वैसे ही मैं इसको रख दूँगी अब सेट करके। और फिर जब सेट हो जाता है तो अच्छा भी लगता है देखने को, चाहे हमारा घर कैसा भी है, अगर हमने उसमें झाड़ू नहीं दिया है, उसकी सेटिंग अच्छे से नहीं की है, तो फिर क्या फ़ायदा होता है। घर तो घर होता है यार, चाहे कच्चा है या पक्का है, बट उसकी साफ़ सफाई करने की तो हमारी ज़िम्मेदारी होती है। और ये मेरी कोटी ये थी, मैंने रात को छोड़ी हुई यहाँ पे, जो मैंने पीछे वीडियो की थी ना शेयर आप लोगों के साथ में, तो वो शादी को पहनी थी मैंने, तो ये वहीं पर थी। और कुछ कपड़े थे यहाँ पे फैले हुए, इनको भी रख ही लेती हूँ क्योंकि ये भी बुरे ही लग रहे थे मुझे। और ये वंशु का है, तो वंशु के कपड़े, और ये भी मेरी कोटी है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे सर्दी बहुत है और एक अगर हम कुछ गर्म कपड़ा पहन लेते हैं ना तो उससे गुजारा नहीं होता, काम नहीं चलता। दो दो कप दो दो कपड़े गर्म पहनते हैं तभी ठंडी लगती है। और यहाँ पे तो बर्फ़ भी पड़ रही है, मौसम बहुत ही ख़राब हो गया है, बहुत ही ज़्यादा। तो बिस्तरा मेरा हो गया बिल्कुल साफ़। अब मुझे लगानी है झाड़ू यहाँ पे।
और झाड़ू लगाने से पहले ये नीचे वाला जो है बैठने के लिए रखा हुआ है, इसको मैं सबसे पहले साइड में करूँगी और फिर मुझे झाड़ू देना है। और देखिएगा अभी मैंने झाड़ू उठाई है तो पीछे पीछे से वंशु ने भी झाड़ू उठाई है, क्योंकि ये ना सेम करता है जो मैं क्या करती हूँ वही कर ये भी करता है। तभी तो कहते हैं कि बच्चे हमेशा माँ बाप से ही सीखते हैं। पहली टीचर जो होते हैं बच्चों के वो घर से होते हैं, उसके बाद में स्कूल से। तो ये था इनका सुबह का यहाँ पे चाय का गिलास, इसका और चेतन का। तो मैं दे रही थी इसको कि ये जाओ आप ना नीचे छोड़ के आओ इसको, जहाँ पे इनको धोते हैं। तो देखिए चला भी गया, बट इसका ना झाड़ू इसके हाथ से नहीं छूटेगा, ये नहीं मानेगा जब तक ये झाड़ू नहीं लगाएगा। <laughs> तो चला गया और फाइनली लेकर के थाली और गिलास। और मैं सबसे पहले यहाँ पे ना किनारों किनारों से साफ़ करूँगी, क्योंकि ये ना यहीं किनारों पे फेंकते हैं, इनको पता है मम्मी का ध्यान इस साइड को नहीं जाएगा, तो जो भी मूंगफली के जितने भी छिलके होते हैं ना वो यहीं पे फेंक के जाते हैं, यहीं पे फेंकते हैं। और हाँ, आप सभी से मुझे एक और बात कहनी है, आप ना वीडियो जो लोग डेली देखते हैं उन्होंने मेरे चैनल को कुछ एक लोग हैं जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली थोड़ी सी बड़ी हो जाए, बस मुझे इस बात का ये नहीं है कि मेरी पेमेंट आए, क्योंकि मुझसे कई लोग पूछ भी रहे हैं कि आपकी पेमेंट आ गई, आपका चैनल मोनेटाइज हो गया, पेमेंट आ गई, चैनल मोनेटाइज हो गया। देखिए जब पेमेंट आएगी तो आपको मैं ज़रूर बताऊंगी कितनी आई है, क्या हुआ है, वो सब बताऊंगी आप लोगों को, क्योंकि आप लोग ही उसमें सहभागीदार हो मुझे यहाँ तक बढ़ाने के लिए। मेरा साथ जो आप हर पल देते हो, पल पल नहीं हर पल मेरा साथ देते हो, तो क्या मेरा फ़र्ज़ नहीं बनता कि मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँ कि मेरी यूट्यूब से सैलरी आई है कि नहीं आई है। जब भी आएगी तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। और हाँ, अभी नहीं आई है तो साफ़ सफाई मेरी यहाँ पे हो गई और जो हमने यहाँ पे बैठने के लिए लगाया था वो भी लगा लिया। तो अब चलते हैं बाहर। और ये देखिए फ्रेंड्स, चेतन और उसके पापा और उसके दादाजी, दादाजी आए थे पीछे जब वो वंशु का जन्मदिन था ना, तो हमने एक ही दिन में सेलिब्रेट किया था दोनों का, तो तब आए थे इसके दादाजी और इसके पापा जी आए थे कल, यानी कि कल संडे था तो उनको कल छुट्टी थी। और ये मेरे साथ बात कर रहे थे इनके दादाजी, और चेतन भाग गया था अपने पापा के साथ ही गाड़ी के पास, ये गए थे गाड़ी लाने के लिए, क्योंकि ये जिस दिन आए थे ना उस दिन इनके पास ताड़ला घाट का सामान था किसी का, तो ये यहीं छोड़ने आए थे। और फिर इनको हमारे ससुर जी यानी कि अपने पापा जी भी घर ले जाने थे। और चेतन की भी ज़िद थी कि मुझे जाना है पापा के साथ, मुझे पापा के साथ जाना है मम्मी कुछ दिनों के लिए, इसकी ज़िद थी तो मैंने भी इसको मना नहीं किया। खैर जाइए, मैं नहीं रोकने वाली। और ये गया भी दूसरी बार है, पाँच साल बाद चला गया फिर से एक बार फिर से। और इसको छुट्टियाँ हैं अभी, तो टाइम भी अभी लगा था इसको जाने का, फिर आगे टाइम नहीं लगेगा और काम भी होते हैं। आजकल वैसे भी कुछ भी काम नहीं है, बारिश है और अभी दो तीन दिन और बारिश होगी तो काम तो वैसे भी नहीं होगा, हरी घास वगैरह कुछ घास वगैरह भी नहीं लाया जाएगा। तो फिर मैंने बोला कि तू चली जा, अगर तूने जाना है तो जाके आ फिर। और उसके बाद में मैंने झाड़ू वगैरह दिया, तो ये बकरियों के लिए छोड़ के रखा था क्योंकि इनके लिए हरी पत्तियाँ है ही नहीं, तो फिर इनको जो हम दाना फीड वगैरह देते हैं ना, वही मैं इनको खिला रही थी यहाँ पे बड़े तसले में। और पशु देखिए अंदर है, इनके फीड के बर्तन अभी मैंने बाहर रखे हैं और घास इनको नहीं दिया है। और मौसम देखो फ्रेंड्स कितना ख़राब हो रहा है सच में। इस मौसम की मार ना सबसे ज़्यादा उनको पड़ती है जो किसान लोग होते हैं, जिनके पास पशु होते हैं, क्योंकि पशुओं का काम ना फिर हम सही ढंग से नहीं कर पाते हैं जब भी ये ख़राब मौसम होता है। इसके चलते बहुत बुरा लगता है मुझे, सच में बहुत ही बुरा लगता है ऐसा मौसम। और उसके बाद में मैं इनको ले आई थी थोड़ा सा सिल गरम, मतलब आधा गरम और आधा ठंडा पानी, क्योंकि बिल्कुल ठंडा पानी आजकल पशुओं को नहीं दे सकते हैं, बीमार पड़ने का ख़तरा है। तो पानी भी मैं इनको पिला ही लेती हूँ साथ साथ में। और उसके बाद में फिर हम करेंगे अब लंच, क्योंकि मुझे अब सुकून मिल गया कि मेरे पशु अब भूखे नहीं हैं। तीन चार बजे तक कोई मुझे टेंशन नहीं है पशुओं की, तो पानी भी हो गया।
तो सारा काम हो चुका, पशुओं का ख़त्म, पानी पिला लिया, घास मैंने इनको दे दिया और अभी बज रहे हैं बारह। अब मुझे करना है लंच, पर मेरा बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा लंच करने का। ऐसे लग रहा है कि घर बिल्कुल खाली हो गया है चेतन के बिना। तो देखती हूँ कितने दिन रह पाऊँगी उसके बिना, क्योंकि पहली बार मैंने अपने बच्चे को इस तरह से खुद से दूर भेजा है, इतनी दूर भेजा है, क्योंकि अभी वो इतना बड़ा नहीं है कि मैं उसको अकेला छोड़ूं। बट उसकी ही ज़िद थी कि नहीं मम्मी मुझे जाना है, जाना है। तो फिर मैंने भी बोला कि ठीक है, अगर आपको जाना है बेटा तो आप जा सकते हैं, मैं आपको नहीं रोकूंगी, बट आप अपना ध्यान खुद से रखना। अब आप इतने भी छोटे नहीं हो कि अपना ध्यान नहीं रख पाओ, और इतने भी आप बड़े नहीं हो कि आप हर एक बात समझो। तो भेज दिया मैंने, कोई बात नहीं, देखती हूँ कितने दिन रह पाएगा वो भी। और आज का व्लॉग बस यहीं तक, बाहर के लिए बोल रहे हैं। फिर मिलूँगी आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, जय माता दी। आप सभी लोग अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा, अपना ध्यान रखिएगा, क्योंकि अपने अपने होते हैं और अपनों की अपनी ज़िंदगी में कितनी महत्वपूर्णता होती है ये कोई नहीं जानता, सिर्फ हम जानते हैं, आप जानते हैं। और आप सभी का एक बार फिर से दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद प्यार देने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। Thank you so much, bye, जय माता दी।